Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. National Fertilizers Limited NFL का तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल के आया था आईटीआई पास स्टूडेंट के लिए, डिप्लोमा पास स्टूडेंट के लिए और ग्रेजुएशन पास स्टूडेंट के लिए, इसका एग्जामिनेशन डेट डिक्लेयर हो गया है। आईटीआई पास स्टूडेंट का एग्जामिनेशन डेट है सत्रह तारीख। तो आईटीआई का एक पोस्ट था attendant grade one mechanical fitter post का। तो इसमें जो भी स्टूडेंट फॉर्म फिलअप किया वो सभी स्टूडेंट के लिए आज का क्लास इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि वो सभी स्टूडेंट के लिए आज का एक स्पेशल क्लास है। आज तेरह तारीख है, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, चार दिन आप लोग का हाथ में टाइम है। चार दिन में आप लोग को मैं एटलीस्ट चार सौ प्लस क्वेश्चन सॉल्व करवा दूंगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर मैं आप लोग का साथ डिस्कशन करूंगा, जो भी आप लोग का एग्जाम में आ सकता है उसी रिलेटेड मैं क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ बात मैं कहना चाहता हूँ, एटलीस्ट आप लोग मेरा बात को ध्यान से सुनिए, क्योंकि बहुत दिन से मैं स्टडी रिलेटेड वीडियो पोस्ट नहीं कर रहा था। Just job information, exam update, admit card update के बारे में मैं वीडियो बना रहा था। तो बहुत दिन बाद जब मैं स्टडी रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ, एग्जाम जब आप लोग का सामने है, एटलीस्ट मेरा बात आप लोग सुनिए। एक बुक है जिसका मैं फ़ोटो खींच के आज मैं हंड्रेड क्वेश्चन लाया हूँ, क्योंकि अभी टाइम ज़्यादा नहीं है, तो अगर टाइपिंग करने जाएंगे तो डेली हंड्रेड क्वेश्चन मैं नहीं ला पाऊँगा। तो हंड्रेड क्वेश्चन फर्स्ट सेमेस्टर का है, सेकेंड सेमेस्टर का मिला के है। तो फर्स्ट सेकेंड सेमेस्टर थोड़ा इजी होता है, तो आज का क्लास थोड़ा इजी लेवल का रहेगा, हंड्रेड जो क्वेश्चन रहेगा। तो फिर भी मैं बता सकता हूँ, इजी क्वेश्चन होने के बाद भी आप लोग नाइन्टी प्लस मार्क्स नहीं ला सकते हैं। मैक्सिमम स्टूडेंट नाइन्टी या नाइन्टी से बिलो मार्क्स लाएगा। अगर आप लोग आप लोग को सिलेक्शन लेना है NFL में, तो एटलीस्ट आप लोग को 95 प्लस क्वेश्चन आप लोग को इस क्लास में अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत ही इजी क्वेश्चन रहेगा। 95 प्लस अगर क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे या 98, 99, 100 जो भी स्टूडेंट अटेम्प्ट कर पाएगा वो सभी स्टूडेंट का प्रिपरेशन अच्छा है। अगर 95 से कम किसी का मार्क्स आ रहा है तो उसका प्रिपरेशन कम है और भी प्रिपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि NFL में सीट कम है, कंपटीशन ज़्यादा है, तो उसका हिसाब से आप लोग को पढ़ना पड़ेगा। तो आज का क्लास में जो भी क्वेश्चन है, मैक्सिमम क्वेश्चन आप लोग को कॉमन हो सकता है, लेकिन उसमें से आप लोग को दस बारह क्वेश्चन ऐसा रहेगा जो अनकॉमन आप लोग को देखने को मिलेगा। आज का क्लास में मैं हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कशन कर दूंगा। कल जो नेक्स्ट वीडियो आएगा तो हंड्रेड क्वेश्चन का बाद से जो भी क्वेश्चन रहेगा दो सौ तक, उसका बाद दो सौ तक, दो सौ से तीन सौ तक, तो क्वेश्चन लेवल धीरे धीरे बढ़ते रहेगा। तो जब चार दिन का मैं क्लास प्रोवाइड करूंगा, चार दिन क्लास जब भी कंप्लीट होगा तब आप लोग देख लेना बहुत सारा क्वेश्चन जो आप लोग इतना दिन से टेक्निकल पढ़ा आप लोग को मालूम नहीं, उतना ही क्वेश्चन मैं आप लोग को बता दूंगा। बहुत सारा अनकॉमन क्वेश्चन मैं आप लोग को सॉल्व करवा दूंगा। तो वीडियो आप लोग डेली देखना, चार दिन का वीडियो एटलीस्ट आप लोग देख लेना, NFL के लिए आप लोग को बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। ठीक है, तो आज का क्वेश्चन मैं डिस्कशन करूंगा, आंसर भी बता दूंगा, जो भी इसका साथ रिलेटेड क्वेश्चन होगा एक दो रिलेटेड क्वेश्चन भी मैं बताते जाऊंगा, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन है। एग्जाम का टाइम आप लोग को ज़्यादा टाइम वेस्ट करने का नहीं है, फिर भी आप लोग को हंड्रेड क्वेश्चन जब है तो आप लोग एग्जामिनेशन का हिसाब से देख के चलिए और हंड्रेड क्वेश्चन में से आप लोग को आंसर देना ही पड़ेगा। तो एक दुख का बात है कि जो भी क्वेश्चन आप लोग देख रहे हो उसमें ऑप्शन में आप लोग को पहले से ही ऐसे अंडरलाइन दिया हुआ है, तो इसमें आप लोग जस्ट क्वेश्चन आंसर देखते रहना, ऐसे तो आप लोग आंसर नहीं दे पाएंगे। ओके, तो पहला question, which one is a workshop safety. तो आप लोग जानते हैं थ्री टाइप्स का सेफ्टी होता है। एक होता है जनरल सेफ्टी या वर्कशॉप सेफ्टी आप लोग बोल सकते हैं, दूसरा होता है पर्सनल सेफ्टी, तीसरा होता है मशीन सेफ्टी। तो इधर आपको बोला है वर्कशॉप सेफ्टी के अंदर कौन सा सेफ्टी आता है। तो पहला जो ऑप्शन है keep shop floor clean and free from grease, oil और अदर स्लिपरी मटेरियल। जो शॉप फ्लोर है या वर्कशॉप का फ्लोर है उसको क्लीन साफ सुथरा रखना चाहिए और उसको ग्रीज, ऑयल या अदर जो भी स्लिपरी मटेरियल होता है उससे शॉप शॉप फ्लोर को मुक्त रखना चाहिए। ठीक है, अगर ऐसे आप लोगों को पूछे जाता है कि ये जो दिया है ऐसे कोटेशन में आप लोग को दिया जाएगा stop the machine before changing the speed, speed गति परिवर्तन करने से पहले मशीन का मशीन को बंद कराना चाहिए। तो ये कौन सा सेफ्टी का अंदर आता है? ये मशीन सेफ्टी का अंदर आता है। ठीक है, इसके बाद अगर आप लोगों को कोटेशन में ऐसे पूछा जाएगा कि मैक्सिमम अभी जो एग्जाम हो रहा है उसमें कोटेशन देकर ऐसे आप लोग को पूछ रहा है और पूछा जा रहा है कि ये कौन सा सेफ्टी का अंदर आता है। डोंट यूज क्रैक्ड और चिप टूल, मतलब जो भी टूल है या इक्विपमेंट है वो क्रैक हो गया है, टूट गया है या पहले से थोड़ा सा टूटा हुआ है, उसको यूज़ नहीं करना चाहिए। तो कौन सा सेफ्टी का अंदर आता है? ये आता है पर्सनल सेफ्टी का अंदर। ओके, वैसे अगर जो डी ऑप्शन में है don't try to stop a running machine with hand, ये कौन सा सेफ्टी का अंदर आता है? ये भी आता है पर्सनल सेफ्टी का अंदर। ठीक है, next question number two, in personal protective equipment PPE helmet is use to. तो टोटल कितने टाइप का पीपीई होता है? जब भी आप लोग वर्कशॉप में काम करते हैं टोटल एट टाइप के पीपीई होता है। तो सबसे पहला पीपीई का अगर बात करते हैं तो आप देख सकते हैं पहला पीपीई होता है पीपी वन मतलब होता है हेलमेट आप लोग को पहनना चाहिए। वो क्या करते हैं? हेड को प्रोटेक्ट करता है। ठीक है, तो इधर जो क्वेश्चन में आपको बोला है पीपीई हेलमेट किसके लिए यूज करते हैं? हेड को बचाने के लिए, सिर को हम लोग को प्रोटेक्ट करने के लिए। ओके, पीपीई टू मतलब क्या होता है? ऐसे आप लोग को पीपी वन पीपी टू से क्वेश्चन पूछ पूछे जा सकता है। तो पीपीई टू मतलब होता है सेफ्टी फुटर, मतलब जो हम लोग का पैर है उसको सेफ्टी या प्रोटेक्ट करना चाहिए। तीसरा में क्या होता है? पीपीई थ्री मतलब होता है रेस्पिरेटरी प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। चौथा मतलब होता है आर्म्स एंड हैंड प्रोटेक्शन। पांचवा मतलब होता है आईज एंड फेस प्रोटेक्शन।
जो सिक्स नंबर का है protective clothing and coverall, seven number का ईयर प्रोटेक्शन एंड एट नंबर का सेफ्टी बेल्ट हार्डनेस। ठीक है, तो ऐसे अगर आप लोगों को पूछा जाएगा प्रोटेक्ट आइज, तो आइज को प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग को क्या पहनना चाहिए? आप लोग बोल सकते हैं कि सनग्लास पहनना चाहिए या गोगल्स पहनना चाहिए, ओके, या आप लोग बोल सकते हैं फेस सील पहनना चाहिए। इसके बाद प्रोटेक्ट हैंड, हैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या पहनना चाहिए? ग्लव्स पहनना चाहिए। अगर बोला है प्रोटेक्ट ईयर्स, कान को प्रोटेक्ट करने के लिए, सुरक्षा देने के लिए हम लोग को क्या लगाना चाहिए? ईयर मफ्स या ईयर प्लग लगाना चाहिए। Okay, next question number three, which of the following belongs to a general safety. General safety का अंदर कौन सा सेफ्टी आता है?
Option number D right answer हो जाएगा, keep the floor and gangways clean and clear. जो भी वर्कशॉप फ्लोर होता है और गैंगवेज होता है उसको साफ सुथरा रखना चाहिए। ठीक है, तो ये आता है जनरल सेफ्टी का अंदर। एक्चुअली सेफ्टी मतलब होता है क्या, जो वर्कशॉप सेफ्टी होता है। वर्कशॉप सेफ्टी को हम लोग जनरली तीन भागों में बांटते हैं। ठीक है, तो वो होता है जनरल सेफ्टी, पर्सनल सेफ्टी और मशीन सेफ्टी। तो जो जनरल सेफ्टी है इसको हम लोग कभी-कभी वर्कशॉप सेफ्टी भी कहते हैं। ओके, उसको हम स्पेशली कहते हैं। Next question number four, while grinding which is use to protect the eye. Grinding करते टाइम आंखों को बचाने के लिए, सुरक्षा देने के लिए हम लोग को क्या चीज़ का इस्तेमाल करना चाहिए? Dark green glass, option number B mask, option number C sun glasses, option number D safety goggles. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D safety goggles. अगर ऐसे आप लोग को क्वेश्चन पूछता कि while arc welding, arc welding करते टाइम कौन सा चीज़ हम लोग को यूज़ करना चाहिए आंखों को बचाने के लिए, सुरक्षा देने के लिए, तब राइट आंसर हो जाएगा डार्क ग्रीन ग्लास। ठीक है, next question number five, which of the following is done for machine safety. Machine safety के लिए हम लोग कौन सा स्टेटमेंट हम लोग करते हैं? तो मशीन स्टार्ट करने से पहले ऑयल लेवल चेक करना चाहिए कि हाँ मशीन में सही ऑयल है कि नहीं। अगर पर्याप्त ऑयल नहीं है तो ऑयल हम लोग को सफिशिएंट देना चाहिए। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा check the oil level before starting the machine. अगर ऐसे कोटेशन देके आप लोग को बात करता, आ, जो बी नंबर ऑप्शन में है do things in a methodical way, तो ये कौन सा सेफ्टी के अंदर आता है? ये पर्सनल सेफ्टी के अंदर आता है। अगर ऑप्शन नंबर सी पूछता keep the floor and gangways clean and clear, तो ये कौन सा सेफ्टी के अंदर आता है? जनरल सेफ्टी के अंदर आता है। नेक्स्ट अगर आप लोगों को पूछे जाए डोंट यूज ए डाइज नहीं होगा, टाइज होगा, टाइज एंड स्क्रब, तो ये कौन सा सेफ्टी के अंदर आता है? पर्सनल सेफ्टी के अंदर आता है। समझ में आ रहा है ना? तो इससे क्वेश्चन पूछे जाता है, तो इसीलिए आप लोगों को सभी चीज याद रखना चाहिए। Next question number six, in personal protective equipment PPE sleeves is use to protect.
तो बोला है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के बारे में मैं आप लोग को बता दिया हूँ। तो स्लीव हम लोग किसके लिए करते हैं? हैंड को प्रोटेक्शन देने के लिए। अगर ग्लव्स का बात करता तब भी हो जाता हैंड को प्रोटेक्शन करने के लिए, तो स्लीव भी राइट आंसर हो जाएगा हाथ को प्रोटेक्शन करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट एड में एबीसी होता है, तो एबीसी का मतलब क्या होता है? एयरवे, ब्रीदिंग और सर्कुलेशन होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, आप देख सकते हैं ये फायर एंड फायर एक्सटिंग्विशर का एक एग्जाम्पल है। फायर का अगर बात करते हैं, ऐसे अगर फायर होता है तो इस फायर ट्रायंगल कैसे बनता है? फ्यूल, हीट एंड ऑक्सीजन से बनता है। ठीक है, जस्ट इसमें डायग्राम आप लोग को दिया है। Next question number 9, to put off class B fire the types of fire extinguisher used is. B type आग को बुझाने के लिए कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर का हम लोग यूज करते हैं? तो क्लास बी टाइप आग को बुझाने के लिए हम लोग generally foam type fire extinguisher use करते हैं, लेकिन इधर ऑप्शन में दिया है ड्राई पाउडर। तो एक्चुअली इसका राइट आंसर अगर जानना है तो foam type right answer, right answer हो जाएगा, क्योंकि मैं भी जब पढ़ते थे आप देख सकते लिखा पहले से लिख, लिख के रखा था कि फोम एक्चुअल आंसर होगा। फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर हम लोग जनरली इस्तेमाल करते हैं क्लास बी आग को बुझाने के लिए। ठीक है, अगर क्लास ए का बात करते तब राइट आंसर हो जाता सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर या वाटर एक्सटिंग्विशर। ओके, तो क्लास बी फायर के लिए हम लोग ड्राई पाउडर भी यूज करते, कार्बन डाइऑक्साइड भी यूज करते और फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर भी यूज करते हैं, लेकिन जनरली हम लोग foam type fire extinguisher use करते। तो आप लोग answer foam type fire extinguisher करना। Next question number 10, which type of fire extinguisher is used to put off general fire. साधारणतः जो भी आग लगता है तो वो आग को बुझाने के लिए कौन सा टाइप फायर एक्सटिंग्विशर हम लोग यूज करना चाहिए? जनरल जो भी आग होता है, कोई भी क्लॉथ, वुड या प्लास्टिक से जो आग लगता है उसको बुझाने के लिए हम लोग वाटर टाइप एक्सटिंग्विशर यूज करते हैं, जो क्लास ए फायर का अंदर आता है। ओके, और कभी-कभी सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर यूज करते हैं जहाँ पे वाटर टाइप एक्सटिंग्विशर अवेलेबल नहीं होता है। कार्बन डाइऑक्साइड अगर एक्सटिंग्विशर का बात करते हैं तो इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं क्लास डी आग को बुझाने के लिए। Okay,
Next question number 11, in case of bleeding take treatment of. अगर शरीर का कोई भी जगह से खून निकलता है तब कौन सा ट्रीटमेंट करना चाहिए? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, spray cold water, ठंडा पानी स्प्रे करना चाहिए। ठीक है, एक नया क्वेश्चन आपको देखने को मिला। Next question number 12, in case of an accident the victim should in. अगर कोई भी दुर्घटना घटता है तब विक्टिम को क्या करना चाहिए? तो सभी स्टूडेंट इसका राइट आंसर जानते हैं, option number C right answer हो जाएगा, attended immediately. Next question number 13, first aid is given to an injured और इल पर्सन प्राइमरीली। मतलब कोई भी एक अस्वस्थ व्यक्ति या इंजर्ड व्यक्ति को हम लोग पहले फर्स्ट एड देते हैं, तो इसका पीछे क्या कारण होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दिस, क्योंकि पहला ऑप्शन जो दिया है सेव लाइफ, हम लोग उसको जीवन को बचाते हैं, ये भी राइट है। Prevent further deterioration of the माप, मतलब जो भी पेशेंट होता है उसको फर्दर कोई भी प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए हम लोग उसको आ, पहले से ही उसको सावधान करते हैं या उसको ट्रीटमेंट कर देते हैं primarily. Option number C give best possible comfort, मतलब हम लोगों की तरफ से जितना हो सके उसको आराम देने का कोशिश हम लोग करते हैं। तो इसीलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, all of this. Okay, next question number 14, colour code for bins for waste paper segregation is, मतलब वेस्ट पेपर सेग्रीगेशन करने के लिए, मतलब उसको फेंकने के लिए हम लोग कौन सा कलर का बिन यूज़ करते हैं। जैसे डस्ट होता है, डस्ट को फेंकने के लिए हम लोग डस्ट बिन जिसको बोलते हैं, मतलब एक अलग से बिन होता है उसके अंदर हम लोग डस्ट को फेंकते हैं। वैसे ही जो वेस्ट पेपर होता है जिसको जिसको हम लोगों को कोई काम में नहीं आता, वेस्ट पेपर को फेंकने के लिए कौन सा कलर का बिन हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो अलग अलग चीज़ को फेंकने के लिए अलग अलग कलर का बिन हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो वेस्ट पेपर या पेपर को फेंकने के लिए हम लोग ब्लू कलर का बिन यूज़ करते हैं। ओके, अगर प्लास्टिक को फेंकना होता है तब हम लोग येलो कलर का बिन यूज़ करते हैं। अगर मेटल को फेंकना होता है या मेटल का कोई भी स्क्रैप होता है या कोई भी पार्ट होता है उसको फेंकने के लिए हम लोग रेड कलर का बिन यूज़ करते हैं। तो पढ़ने का एक अपना स्टाइल होना चाहिए। जब मैं पढ़ते थे तो क्या होता है, जो भी क्वेश्चन है उसका रिलेटेड जो क्वेश्चन होता है उसको हम पास में लिख लेते थे। तो मैं पेन से ही लिखा था और कभी-कभी मैं पेंसिल से भी लिखता था, मैक्सिमम हम पेंसिल से लिखता था। तो उसमें क्या होता है, हमको फ़ायदा होता है, जब भी एक क्वेश्चन हम रिवीजन देते हैं तो उसका साथ और भी सपोर्टिंग क्वेश्चन रिवीजन हो जाता है। इसीलिए आप देख सकते हो क्वेश्चन तो एक ही है, वेस्ट पेपर को फेंकने के लिए ब्लू कलर का हम लोग बीन यूज़ करते हैं, तो उसका साथ जो भी कलर है उसके लिए कौन सा कौन सा चीज़ हम लोग एक्चुअली यूज़ करते हैं। जैसे ग्लास को फेंकने के लिए, ग्लास का कोई भी वेस्ट फेंकने के लिए हम लोग ग्रीन कलर का ग्रीन यूज़ बीन यूज़ करते। अगर फूड का कोई भी वेस्ट होता है उसको फेंकने के लिए हम लोग ब्लैक कलर का बीन यूज़ करते। तो सपोर्टिंग क्वेश्चन के हिसाब से हम ये सब क्वेश्चन लिख लेते थे। तो ऐसे ही आप लोग जब भी कोई भी जगह में पढ़ते हैं तो अगर कोई भी सपोर्टिंग क्वेश्चन होता है, नया क्वेश्चन होता है, तो उसका पास आप लोग जरूर लिख लेना। तो इसको जब भी आप लोग रिवीजन को, तो एक क्वेश्चन रिवीजन होने के साथ साथ बाकी क्वेश्चन भी रिवीजन हो जाता है। Okay, next question number 15, in Japanese Seiko stands for. तो ये सेइको नहीं, seiso, S E I S O. तो जापानीज में आप लोग जानते हैं फाइव एस होता है। तो फाइव एस का मतलब क्या होता है, sort set sign standardize sustain. इसको अगर जापानीज में कहते हैं तो सेरी सेइटोन सेइसो सेइकिट्सु शित्सुके, ठीक है। तो सेइको नहीं होता, सेइसो होता है। तो सेइसो तीसरा नंबर पे, सेइसो का एक्चुअल हिंदी मीनिंग या आप बोल सकते हैं इंग्लिश मीनिंग क्या होता है, साइन होता है। तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा साइन। ठीक है, अगर बोलते हैं कि जापानीज में सेरी का मतलब क्या होता है, सेरी का मतलब होता है शॉर्ट। ठीक है, तो सभी चीज़ मैं बता दिया हूँ supporting question. Next question number 16, benefit of five S system. Five S system का बेनिफिट क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, all of this, क्योंकि इसका प्रोडक्टिविटी भी बढ़ता है। अगर सभी चीज़ हम लोग उसको स्टैंडर्ड का हिसाब से रखते हैं, सभी चीज़ आप लोग अगर हम अगर हम लोग साफ सुथरा करके रखते हैं, ग्रेड का हिसाब से उसको हम लोग रखते हैं, इजी एक्सेस प्लेस में अगर हम लोग उसको रखते हैं, उसको साफ सुथरा करके रखते हैं, तो क्या होता है वो हम लोग इजीली यूज़ कर पाते हैं और मतलब प्रोडक्टिविटी उसमें बढ़ जाता है। हम लोगों को काम भी बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है, इसलिए प्रोडक्टिविटी बढ़ जाता है और प्रोडक्ट का जो क्वालिटी होता है वो भी बढ़ जाता है और जो टाइम वेस्ट होता है वो भी कम हो जाता है। इसलिए इसका right answer option number D, all of this. Next question number 17, safety is, safety क्या होता है, nobody's business, everybody's business, somebody's business या ऑर्गेनाइजेशन बिजनेस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, everybody's business, क्योंकि सेफ्टी सबको फॉलो करना चाहिए। अगर आप लोग कुछ भी काम करते हैं तो उस, उसका पहले सबसे पहले आपको सेफ्टी फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप लोग सेफ्टी फॉलो नहीं करते तो आप लोग को क्या होता है, एक्सीडेंट होने का चांस रहता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 18, तो एक शब्द है आप लोग जानते हैं या सेंटेंस आप लोग जानते हैं, safety first quality must. Safety सबसे पहले आप लोग को सबसे पहले रखना पड़ेगा, उसका बाद क्वालिटी का बात आता है। ठीक है, for basic category of safety signs are available, the meaning of prohibition sign is. तो आप लोग जानते हैं सेफ्टी साइन टोटल 4 टाइप्स का होता है। एक होता है प्रोहिबिशन साइन, दूसरा होता है मैंडेटरी साइन, तीसरा होता है वार्निंग साइन, चौथा होता है इंफॉर्मेशन साइन। इसका बारे में मैं बहुत बार आप लोग के साथ डिटेल में डिस्कशन किया हूँ। तो प्रोहिबिशन साइन का मतलब क्या होता है, प्रोहिबिशन मतलब या प्रोहिबिटेड मतलब उसको अब मना करना, वो चीज़ आप लोग को नहीं करना है। तो इसीलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, shows it must not to be done, मतलब ये कभी करना नहीं चाहिए। ठीक है, तो ये हो जाएगा प्रोहिबिशन साइन के अंदर। अगर मैंडेटरी साइन का बात करते हैं मतलब क्या वो मैंडेटरी उसको करना है, कंपलसरी है, तो क्या है, shows what must be done, मतलब जो तुमको करना ही पड़ेगा वो आता है मैंडेटरी साइन के अंदर। तीसरा में आता है क्या, वार्निंग साइन के अंदर, वंस the hazard और डेंजर, कोई भी डेंजर या हैजर्ड है जिसमें हम लोग का हानिकारक हो सकता है या खतरा हो सकता है, उससे हम लोग क्या करते हैं, वार्न करते हैं, वो वार्निंग साइन के अंदर आता है। और gives information of the safety provision, मतलब सेफ्टी का या कोई भी जगह है जैसे टॉयलेट होता है या डॉक्टर का जो होता है उसका प्लस साइन होता है, क्या वो इन्फॉर्मेशन देता है कि वो डॉक्टर का सिंबल है। टॉयलेट में जो अगर जाते हो तो वो लिख जो जहाँ पे लिखा रहता है वो हम लोग को क्या साइन देता है कि टॉयलेट का सिंबल है, तो एक इन्फॉर्मेशन देता है ये, इसीलिए ये इन्फॉर्मेशन साइन का अंदर आता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, कुछ कुछ क्वेश्चन है जो B A R C Bhabha atomic research centre में पूछा गया था 2019 साल में, जिसमें मैं क्रैक किया था, पहला रैंक जिसमें मेरा आया था। तो उसमें दो चार क्वेश्चन इसमें से कॉमन आया था, इसीलिए मैं उसका ऊपर लिख के रखा था। 1 micrometre is equal to, 1 micrometre is equal to होता है zero point zero zero one millimetre, ठीक है, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, वन बाई थाउजेंड होता है। Okay, next question number 19, the caliper meant for measuring the width of a slot. कोई भी एक स्लॉट है, स्लॉट का अगर विड्थ को मेजरमेंट करना है, इसके लिए हम लोग कौन सा कैलिपर का इस्तेमाल करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनसाइड कैलिपर। ओके, जिसका लीस्ट काउंट होता है 0.5 मिलीमीटर, क्योंकि ये होता है एक इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल, जो स्टील रूल का लीस्ट काउंट होता है वो उसका सेम होता है least count. Next question number 20, the size of the divider are specified by the. Divider का साइज हम लोग कैसे स्पेसिफाई करते हैं, आप लोग जानते हैं डिवाइडर के क्या होता है, दो स्ट्रेट लेग होता है। इसका साइज हम लोग कैसे स्पेसिफाई करते हैं, ये जो पॉइंट होता है जहाँ पे दोनों लेग ज्वाइंट होते हैं इसको क्या बोलते हैं, पाइवट या फालकम बोलते हैं। तो ये पाइवट या फलकम से जो इसका पॉइंट है, पॉइंट तक जो डिस्टेंस होता है उसको क्या बोलते हैं, वो डिवाइडर का साइज होता है। तो डिवाइडर का साइज मतलब क्या होता है, ये जो पाइवट है, पाइवट से टिप का या पॉइंट का जो जितना लेंथ है वो होता है डिवाइडर का साइज, ठीक है। तो कभी कभी डिवाइडर का हम लोग कैसे स्पेसिफिकेशन करते हैं या स्पेसिफाई करते हैं, maximum opening between two points, ये जो दो पॉइंट है डिवाइडर का दो लेग है, ये कितना खोल सकता है उसका हिसाब से हम लोग डिवाइडर को स्पेसिफिकेशन कर सकते हैं। यहाँ टोटल 180 डिग्री या 360 डिग्री में रोटेट हो सकते हैं, इसका हिसाब से भी हम लोग डिवाइडर को कभी कभी स्पेसिफाई करते हैं। Next question number 21, the instrument use to mark parallel line या parallel to the datum edge, मतलब जो डाटुम एज है उसका साथ पैरेलली अगर हम लोग को लाइन खींचना है, कोई भी जॉब है तो ये जॉब का साथ अगर पैरेलली लाइन खींचना है तो इसके लिए हम लोग कौन सा कैलिपर का इस्तेमाल करते हैं, तो जेनी कैलिपर या हार्माफ्रोडाइट कैलिपर, जिसको ऑड लेग कैलिपर या बेंट लेग कैलिपर बोलते हैं, उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। या कोई भी जॉब है, सिलेंड्रिकल जॉब का सेंटर पोर्शन को निकालना है तो सेंटर पोर्शन को निकालने के लिए हम लोग जेनी कैलिपर का इस्तेमाल करते हैं। Okay, next question number 22, which one of the following is an indirect measuring tool. निम्नलिखित में से कौन सा एक अप्रत्यक्ष मेजरिंग टूल है? तो इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल मतलब क्या है, डायरेक्टली मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं। तो आप लोग जानते हैं जो भी कैलिपर होता है, आउटसाइड कैलिपर, इनसाइड कैलिपर, ये होता है इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल। और डायरेक्ट मेजरिंग टूल का अंदर रहता है vernier caliper, steel rule, micrometer, जो भी है ये डायरेक्ट मेजरिंग टूल के अंदर आता है। Next question number 23, for cutting thin tubing sheet metal work the most suitable pitch of the hacksaw blade is. तो हैक्सो ब्लेड का थ्री टाइप का पिच होता है जनरली। तो क्या क्या होता है, कोर्स, मीडियम और फाइन होता है। कोर्स का अंदर आता है 1.8 मिलीमीटर, जिसको हम लोग स्टैगर टीथ के अंदर उसको रखते हैं। मीडियम में क्या आता है, one point four M M का पिच और वन एम एम का पिच होता है। और ये जो मीडियम है, ये मीडियम कभी कभी वेब भी होता है, कभी कभी स्टैगर्ड भी होता है। और जो फाइन पिच का अगर बात करते हैं तो वो वेबसाइट का अंदर आता है जिसका पिच होता है 0.8 मिलीमीटर। जब भी थिन ट्यूबिंग कटना है या सीट मेटल वर्क के लिए हम लोग हेक्सो ब्लेड इस्तेमाल करते हैं तो उसका लिस्ट काउंट जीरो, उसका पिच 0.8 मिलीमीटर होना चाहिए। सॉरी not least count, क्योंकि हेक्सो ब्लेड का पिच होता है तो 0.8 मिलीमीटर होना चाहिए। Next question number 24, for cutting solid brass cast iron the most suitable pitch of the hacksaw blade is. Solid brass cast iron को कटने के लिए कौन सा सूटेबल पिच वाला हेक्सो ब्लेड का हम लोग इस्तेमाल करते हैं? तो इसका राइट आंसर है जो 1.8 मिलीमीटर, जिसमें स्टैगर टीथ होता है। ओके, अगर बोलते हैं कि tool steel, high carbon steel और एच सी एस है, मतलब हाई स्पीड स्टील है, तो इसके लिए हम लोग या इसको कटने के लिए हम लोग कौन सा पिच वाला हेक्सो ब्लेड का इस्तेमाल करते हैं? 1.4 मिलीमीटर। अगर बोलते हैं angle iron, brass tubing, copper या आयरन पाइप है, इसको कटने के लिए 1 पॉइंट या 1 मिलीमीटर पिच का पिच वाला हेक्सो ब्लेड का जरूरत पड़ता है। तो ये सभी चीज़ आपको याद रखना पड़ेगा, इससे आप लोगों को क्वेश्चन जरूर पूछे जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन बी ए आर सी में पूछा था और बहुत ही अच्छे से मेरे को याद है क्योंकि इसमें मैक्सिमम स्टूडेंट गलत किया था। एक्चुअली क्वेश्चन में पूछा था a new hacksaw blade after a few strokes becomes loose because of the, एक नया हेक्सो ब्लेड कुछ स्ट्रोक चलाने का बाद वो ढीला हो जाता है, इसका पीछे क्या कारण होता है? तो मैक्सिमम जगह में इसका राइट आंसर दिया रहता है wing nut thread being worn out. जो हेक्सो ब्लेड का विंग नट होता है उसका थ्रेड खराब हो जाता है, इसीलिए नया हेक्सो ब्लेड कुछ स्ट्रोक चलाने का बाद लूज हो जाता है। तो एक्चुअली इसका राइट आंसर ये नहीं होता है, क्योंकि नया हेक्सो ब्लेड का बात किया है, ऐसे तो पुराना हेक्सो ब्लेड में भी हो सकता था कि विंग नट खराब हो जाएगा, तो नया हेक्सो ब्लेड क्यों इसमें लिखा है? तो एक्चुअली कोई भी स्टूडेंट अगर हेक्सो का भी यूज़ किए, वो सभी स्टूडेंट जानते हैं हेक्सो ब्लेड चलाने के बाद ऑटोमेटिकली ब्लेड ढीला हो जाता है, उसके बाद विंग नट को टाइट करना पड़ता है। तो इसका पीछे क्या कारण होता है? Stretching of the blade, blade stretch हो जाता है। अगर मटेरियल प्रॉपर मटेरियल से नहीं बनता है, लो एलो स्टील से अगर नहीं बनता तब क्या होता है, या हाई स्पीड स्टील से नहीं बनता, लो एलो स्टील, एलो स्टील और हाई स्पीड स्टील से अगर नहीं बनता, मटेरियल में कोई प्रॉब्लम होता तो कुछ स्ट्रोक देने के बाद ऑटोमेटिकली ब्लेड स्ट्रेच होने लगता है। और आप लोग जानते हैं कि मेटल जब भी हीट होता है, मेटल जब भी हीट होता है क्या होता है, वो एक्सपेंड हो जाता है, वो बढ़ जाता है, वो जब भी फैल जाता है तो क्या होता है, वो ब्लेड स्ट्रेच हो जाता है, इसीलिए वो ढीलापन हो जाता है। उसको फिर से हम लोग को क्या करना पड़ता है, विंग नट जो है उसको फिर से हम लोग को टाइट करना पड़ता है। तो ढीलापन होने का यही कारण होता है कि stretching of the blade, blade stretch हो जाता है जब भी फ्रिक्शन होने के बाद हीट होता है और ऑटोमेटिकली ब्लेड स्ट्रेच होता है। ओके, तो option number A right answer हो जाएगा। Next question number 26, while cutting small diameter pipes it is advisable to watch regularly and ensure that. अगर स्मॉल डायमीटर, छोटे डायमीटर पाइप को हैक्सो से कटना है तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे ध्यान देना चाहिए? तो सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कि more saw teeth are in contact, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा टीथ पाइप में कॉन्टैक्ट होना चाहिए। अदरवाइज क्या होता है, अगर मोर सॉ टीथ नहीं होता, मतलब लेस सॉ टीथ होता, मतलब उसका पिच ज़्यादा होगा, इसीलिए इसका डिस्टेंस ज़्यादा है, इसीलिए वो कम सॉ टीथ होगा तो क्या होता है, ये रफ पिच है। तो रफ पिच जब भी होगा स्मॉलर डायमीटर पाइप को अगर कटने जाएंगे तो पाइप टूट सकता है, इसीलिए हम लोग फाइन पिच वाला हैक्सो ब्लेड का इस्तेमाल करते हैं जिसमें मोर सॉ टीथ होता है। इसीलिए जब भी स्मॉल डायमीटर पाइप को कटना होता है तब फाइन पिच वाला हैक्सो ब्लेड का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए option number B right answer हो जाएगा। Next question number 27, the vice clamp are use to. Vice clamp जिसका दूसरा नाम है सॉफ्ट जॉ, तो इसका हम लोग कब उपयोग करते हैं? प्रोटेक्ट the finish surface, जो भी वर्कपीस होता है उसको अगर हम लोग फिनिश, आ, सरफेस को अगर फिनिश कर दिए, उसका बाद अगर कोई भी ऑपरेशन बाकी है तो उसको जब भी बेंच वाइस में लगाना पड़ता है तो फिनिश सरफेस में कोई भी, आ, स्क्रैच स्क्रैच मार्क्स वगैरह ना आए, इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं वाइस क्लैम्प जिसको सॉफ्ट जॉ कहते हैं, जो एल्यूमिनियम से बनता है। Next question number 28, the reference surface during marking is provided by the. Marking करते टाइम रेफरेंस सरफेस का हिसाब से कौन सा चीज़ काम करता है, सरफेस गेज या वर्कपीस या ड्राइंग ऑफ द वर्क या मार्किंग ऑफ टेबल? तो marking of table surface is the right answer हो जाएगा। ओके, अगर सरफेस प्लेट देता तब भी सरफेस प्लेट राइट आंसर हो जाता। सरफेस प्लेट या मार्किंग ऑफ टेबल क्या होता है, वो काम करता है एज ए डाटम सरफेस या reference surface. Next question number 29, the size of an engineer's vice is specified by the. Engineer's vice का साइज हम लोग कैसे स्पेसिफाई करते हैं? इंजीनियर्स वाइस का दूसरा नाम होता है बेंच वाइस। तो बेंच वाइस को जनरली इंजीनियर लोग यूज़ करते हैं, इसलिए इंजीनियर वाइस इसका दूसरा नाम है। और जो वाइस हम लोग बेंच का ऊपर रख के यूज़ करते हैं उसको बेंच वाइस कहते हैं। तो इसका साइज लेने के लिए हम लोग क्या करते हैं, विड्थ ऑफ the jaw, जो जबड़ा का चौड़ा होता है तो जबड़ा का चौड़ाई का हिसाब से हम लोग उसका साइज को लेते हैं। जनरली बेंच वाइस का अगर बात करते हैं तो 150 मिलीमीटर होता है। Okay, next question number 30, the part of the universal surface gauge which helps to draw a parallel line along a datum edge is the. Universal surface gauge का एक, एक ऐसा पार्ट है जो डाटम एज का बराबर पैरेलल लाइन खींचने में मदद करता है। तो सरफेस गेज का पार्ट का नाम क्या है? गाइड पिन। ठीक है, आप लोग पूरा वीडियो देखिए, वीडियो में आप लोग को क्या हो रहा है, रिवीजन भी हो रहा है और नया नया क्वेश्चन आप लोग को देखने को भी मिलेगा। पूरा वीडियो आप लोग शांत होकर देखिए। ये जो सीरीज में चलाऊंगा एग्जाम होने से पहले, तो ये सीरीज आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखते हैं तो इसमें पूछा है scribers are made of. Scribers किस मटेरियल से बनता है? तो स्क्राइबर्स बनता है H C S, high carbon steel से। इसका पॉइंट एंगल कितना होता है? 12 टू 15 डिग्री। जो सीट मेटल पर्पस के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, सीट मेटल वर्क होता है, उसमें स्क्राइबर यूज़ नहीं तो उस यूज़ नहीं होता, उसका जगह हम लोग स्क्रैच आउल यूज़ करते हैं। सेम टू सेम देखने में होता है। तो ये क्या किसके लिए यूज़ होता है? डीपर लाइन ड्रॉ करने में यूज़ होता है। तो इसका पॉइंट एंगल होता है 15 से 20 डिग्री। ठीक है, next question number 32, portion of the hammer used for fixing the handle is. Hammer का कौन सा पार्ट होता है जहां पे हम लोग हैंडल को फिक्स करते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आई होल। तो आई होल इलिप्टिकल एक शेप होता है जिसमें हम लोग वुडन हैंडल को फिक्स करते हैं। ठीक है, तो हैमर के बारे में कुछ जान लेना चाहिए। हैमर का जो फेस और पिन होता है वो केस हार्डनिंग किया हुआ रहता है। ओके, और हैमर बनता है ड्रॉप फोर्ज कार्बन स्टील। और क्या होता है, जो ये ओवल टाइप का होता है और ये जो आई होल जो होल होता है एक्चुअली दोनों तरफ से क्या होता है, वो एंड का तरफ से अगर एंड से अगर बीच तक जाएगा, मिडिल तक जाएगा तो क्या होता है, टेपर्ड होता है। ये आप लोगों को जान लेना चाहिए। तो hole is tapered from the both end to the middle, दोनों एंड से मिडिल तक वो टेपर्ड होता है। Next question number 33, weight of the hammer for marking purpose. Marking purpose के लिए हैमर का वेट कितना होना चाहिए? 250 ग्राम होना चाहिए। और हैमर का या इंजीनियर हैमर का जनरली वेट कितना होता है? 125 ग्राम से 750 ग्राम का अंदर होता है। हैमर का हम लोग स्पेसिफिकेशन कैसे करते हैं? इसका वेट के हिसाब से और शेप ऑफ the pin के हिसाब से। Next question number 34, the size of the divider are specified by the. Divider का साइज हम लोग कैसे स्पेसिफाई करते हैं? तो ऑलरेडी मैं आप लोग को बता दिया हूँ, distance between the pivot point या फालकम जिसको बोलते हैं उधर से पॉइंट तक। तो एक दो क्वेश्चन रिपीट भी आप लोग का होगा और बाद में मैं 100 से 110 तक क्वेश्चन आज का क्लास में मैं सॉल्व करवा दूंगा। Next question, the included angle of the groove of V block is. V block का जो इंक्लूडेड एंगल होता है ये जो we group का, तो वो कितना डिग्री होता है? 90 डिग्री होता है। Next question number 36, V block are available in grades of. V block कितना ग्रेड में अवेलेबल होता है? दो ग्रेड में अवेलेबल होता है, एक ए होता है और एक बी होता है। ए ग्रेड का साइज होता है 100 मिलीमीटर, बी ग्रेड का साइज होता है 300 मिलीमीटर। ए ग्रेड का we block बनता है हाई क्वालिटी स्टील और बी ग्रेड का भी, we block बनता है क्लोजली ग्रेड कास्ट आयरन। और we block में हम लोग क्या करते हैं, सिलिंड्रिकल जॉब को हम लोग फर्मली या मजबूत से हम लोग होल्ड कर सकते हैं, किसका मदद से, यू क्लैम्प का मदद से। Next question number 37, V blocks of grade B are made of. तो मैं आप लोग को पहले बता दिया हूँ, वी ब्लॉक जो बी ग्रेड का होता है कास्ट आयरन से बनता है, closely grade cast iron. Okay, और एक चीज़ आप लोग को जानना चाहिए, V block capable of clamping workpiece between 5 to 40 millimetre, 5 से 40 मिलीमीटर का डायमीटर वाला अगर कोई भी सिलिंड्रिकल जॉब है तो उसको होल्ड कर सकते हैं V block. Next question number 38, name the punch use to locate the centre. कौन सा पंच का हम लोग यूज करते हैं सेंटर को लोकेट करने के लिए? तो सेंटर पंच का यूज करते हैं जिसका एंगल होता है 90 डिग्री। अगर ऐसे बात करता है प्रिक पंच 30 डिग्री जी, जिसको प्रिक पंच ही कहते हैं, तो ये किसके लिए यूज होता है? डिवाइडर का पोजिशनिंग करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। अगर विटनेस मार्क का बात करते हैं इसके लिए हम लोग डॉट पंच यूज करते हैं जिसको प्रिक पंच 60 डिग्री कहते हैं। समझ में आ गया। Next question number 39, the point angle of centre punch is 90 degree, आप लोग जानते हैं। जो भी क्वेश्चन इजी है इसमें मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, बहुत जल्दी क्लास आप लोगों का मैं खत्म करूंगा। Punches are used for forming dash of any shape. तो पंचेस टू टाइप का होता है। पांच तो मैं अभी आप लोगों को बता दिया हूँ कि सेंटर पंच, डॉट पंच, प्रिक पंच होता है, और भी पंच होता है जैसे सॉलिड पंच होता है, हॉलो पंच होता है, पिन पंच होता है। तो ये सीट मेटल पर्पस के लिए यूज होता है। सीट मेटल में जब भी हम लोग को रिवेटिंग करना पड़ता तब हम लोग क्या करते हैं, फिर पांच का यूज़ करते हैं। तो पांच का, ये सब पांच का यूज़ करते हैं होल को बनाने के लिए, ठीक है। तो punches are used for forming hole of any shape. कोई भी शेप का अगर हम लोग को होल बनाना है तो हम लोग बना सकते हैं पांच का मदद से। अगर सोचो ट्रायंगुलर कोई भी शेप बनाना है या कोई भी होल बनाना है तो ट्रायंगुलर पांच यूज़ करेंगे। मतलब जो शेप का हम लोग को चाहिए उसी शेप का हम लोग पांच यूज़ करते हैं। पांच यूज़ करके क्या करते हैं, ऊपर से हैमर मार देते हैं तो जो सीट मेटल होता है उसमें होल बन जाता है। तो सॉलिड पंच क्या होता है, जनरली जो सीट मेटल होता है उसमें हम लोग अब होल बनाने के लिए यूज़ करते हैं। हॉलो पंच होता है कि हॉलो पंच जो भी थिन मटेरियल होता है, थिन मटेरियल में आ, या सॉफ्ट मटेरियल होता है उसमें अगर पंचिंग करने का ज़रूरत होता है, मतलब होल बनाने का ज़रूरत होता है, तब हम लोग हॉलो पंच के इस्तेमाल करते हैं। पिन पंच क्या करता है, कोई भी रिवेट या डबल अगर पिन है तो वो अगर होल के अंदर अटक गया है तो उसको निकालने के लिए, तो to drive out from the hole, मतलब उसको निकालने के लिए हम लोग पिन पंच का यूज़ करते हैं। Next question number 41, generally the length of the handle of the vice is, जो बेंच वाइस का हैंडल का लेंथ होता है वो जनरली कितना होता है, 2.5 times of the nominal size of the vice. Vice का नॉमिनल साइज का 2.5 टाइम्स होता है। नॉमिनल साइज मतलब क्या होता है, विद ऑफ द जॉ होता है। जो आप लोग बेंच वाइस का साइज जनरली लेते हैं तो 150 मिलीमीटर मैं जनरली आप लोग को बता दिया हूँ, तो उसका अगर 2.5 टाइम्स करते हैं तो वो आ जाता है। ओके, Next question number 42, exam अगर आप लोग देने जा रहे हैं तो इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन आप लोग को कॉमन आएगा, मैं गारंटी के साथ बता सकता हूँ। Bench vice spindle is made of, bench vice spindle बनता है माइल्ड स्टील से, और बेंच वाइस बनता है कास्ट आयरन, कास्ट स्टील से भी कभी कभी बनता है। जो फॉस्फोरस ब्रोंज से बनता है वो कौन सा पार्ट बनता है, बॉक्स नट बनता है। Okay, next question number 43, the convexity of file helps. File का कॉन्वेक्सिटी किससे मदद करता है? To preventing rounding of the rounding of edges of the work. Work का जो एज है उसको आ, गोल होने से बचाता है। तो इसका कारण क्या है, ये भी मैं NFL का जब क्लास ले रहा था उसमें मैं बहुत अच्छे से डिस्कशन कर दिया हूँ। सभी वीडियो आप लोग देखिए, ज़्यादा टाइम वेस्ट करने का कुछ नहीं, क्योंकि मैक्सिमम आज का क्वेश्चन आप लोग को रिविजन करने के लिए मैं लाया हूँ, तो फिर भी आप लोग पूरा वीडियो देखिए। Which file used for filing wood, leather और अदर सॉफ्ट मटेरियल, कौन सा फाइल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं वुड, लेदर और अदर सॉफ्ट मटेरियल को फाइलिंग करने के लिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रैप्स कट फाइल, जिसका शेप होता है हाफ राउंड और जिसका टीथ होता है इंडिविजुअल इंडिविजुअल टीथ रहता है, वो ट्रायंगुलर शेप का होता है teeth. Next question number 45, file card is used for. File card किस पर्पस के लिए यूज होता है? फाइल का टीथ में जब पिनिंग ऑफ फाइल होता है, जब सॉफ्ट मेटल पार्टिकल अंदर चले जाते हैं तो उसको क्लीनिंग करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। Next question number 46, same to same question है, फाइल कट के बारे में पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, स्क्राइबर का पॉइंट एंगल पूछा है, तो 12 से फिफ्टीन डिग्री होता है, जो मैं पहले आप लोग को बता दिया हूँ। ओके, और क्या बोला है, grinding the point of scriber, तो कैसे करते हैं, ऑयल स्टोन से हम लोग करते हैं। Next question number 48, the cutting angle for chipping cast iron is. Cast iron का चिपिंग करने के लिए कटिंग एंगल कितना होना चाहिए? सबसे पहले क्वेश्चन आता है, चीजल और हैमर से जो हम लोग ऑपरेशन करते हैं, कटिंग प्रोसेस करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? उसको चिपिंग ऑपरेशन या चिपिंग प्रोसेस कहते हैं। ओके, तो जब भी हम लोग चीजल और हैमर से कास्ट आयरन को करते हैं तो चीजल का कटिंग एंगल कितना होना चाहिए? तो चीजल का कटिंग एंगल और एंगल ऑफ इंक्लिनेशन में सभी स्टूडेंट का दिक्कत होता है, तो जस्ट आप लोग कटिंग एंगल मतलब पॉइंट एंगल याद रखना, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन का मैं एक फॉर्मूला आप लोग को अभी बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोग कटिंग एंगल एक बार देख लेना। कास्ट स्टील का होता है सेवेंटी डिग्री, एच सी एस का हाई कार्बन स्टील का होता है सिक्सटी फाइव डिग्री, कास्ट आयरन का होता है सिक्सटी डिग्री, माइल्ड स्टील का होता है फिफ्टी फाइव डिग्री, ब्रास का होता है फिफ्टी डिग्री, कॉपर का होता है फोर्टी फाइव डिग्री, एल्यूमिनियम का होता है थर्टी डिग्री। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन जब भी आप लोग को निकालना है तो आप लोगों को जो कटिंग एंगल होता है, कटिंग एंगल बटा टू प्लस सेवन मिलीमीटर आप लोगों को कर देना पड़ेगा, seven degree, sorry seven degree. तो क्या हो जाएगा, कास्ट स्टील का अगर बात करते हैं तो इसमें हो जाएगा कास्ट स्टील का सेवेंटी था कटिंग एंगल, इसका आधा क्या हो जाएगा,
बटा टू हो जाएगा, प्लस सेवन डिग्री हो जाएगा। तो ये हो जाएगा thirty five, okay, plus seven हो जाएगा, मतलब फोर्टी टू आ जाएगा। अगर आप लोग ए सी एस का देखना चाहते हो तो सिक्सटी फाइव बटा टू हो जाएगा, प्लस सेवन डिग्री, सभी का सेम, कटिंग एंगल बटा टू प्लस सेवन डिग्री। तो इसमें आप लोग को क्या हो जाएगा, थर्टी टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, प्लस सेवन करेंगे तो थर्टी नाइन पॉइंट फाइव आ जाएगा, तो आ रहा है ना। तो यही सेम फॉर्मूला होता है सभी के लिए, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन निकाल के आ जाएगा। तो ये आप लोग को थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है, ये फॉर्मूला मैक्सिमम स्टूडेंट को मालूम नहीं था, आप लोग याद करते थे तो ये बहुत ज़्यादा दिक्कत होता था सभी, मतलब पॉइंट एंगल तो याद रहता है लेकिन उसमें जो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है वो दिक्कत होता है। Next question number 49, the chisel will dig into the material when. Chisel material के अंदर ज़्यादा खनन करेगा, मतलब ज़्यादा वो मटेरियल के अंदर पेनिट्रेट हो जाएगा। कब होगा? जब एंगल ऑफ इंक्लिनेशन ज़्यादा होता है। तो अगर बात करते हैं तो ये एक वर्क पीस है, तो एक चीज़ल है, ठीक है। तो ये जो चीज़ल है इसका अगर हम लोग एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं तो इसमें पॉइंट एंगल क्या होता है, रेक एंगल क्या होता है और एंगल ऑफ इंक्लिनेशन क्या होता है, मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं अगर इसका बीच में हम लोग एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है, एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, तो इसका पॉइंट एंगल क्या हो जाएगा, इसका पॉइंट एंगल हो जाएगा ये जो है, ये जो पॉइंट का जो एंगल होता है ये होता है पॉइंट एंगल हो जाएगा। ओके, अगर बात करते हैं इसका रेक एंगल, तो रेक एंगल क्या हो जाएगा, इधर से इधर तक जो होता है ये रेक एंगल होता है। क्लियरेंस एंगल क्या हो जाएगा, ये जो एंगल होता है ये क्लियरेंस एंगल हो जाएगा। ओके, और एंगल ऑफ इंक्लिनेशन मतलब क्या होता है, इसका जो पॉइंट एंगल का जो आधा होता है इधर से अगर जो जॉब सरफेस है ये होता है एंगल ऑफ इंक्लिनेशन। तो ये जितना मतलब हम लोग हिला, मतलब ज़्यादा उसको अगर नहीं हिलाते हैं, मतलब ज़्यादा उसको अगर उठाते हैं तो उठा देते तो क्या हो जाएगा, वो डायरेक्टली ना मटेरियल के अंदर ज़्यादा पेनिट्रेट हो जाएगा ना। और अगर उसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन कम होता है मतलब वो क्या हो जाएगा, ऐसे रहेगा तो तब मटेरियल के अंदर पेनिट्रेट नहीं कर, अंदर नहीं जाएगा, वो स्लिप होगा। तो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन के ऊपर डिपेंड करता है मटेरियल को कैसे कटेगा, ठीक है। एंगल ऑफ इंक्लिनेशन अगर हम लोग उसको ज़्यादा ऊपर रखते हैं तो क्या हो जाएगा, मटेरियल के अंदर डायरेक्टली वो पेनिट्रेट कर जाता है और ज़्यादा मटेरियल को कट देता है। Next question number 50, a slight convexity is given to the cutting edge of a chisel to. तो चीजल का कटिंग एज में थोड़ा सा हम लोग कॉन्वेक्सिटी देते हैं, मतलब उसको हम लोग थोड़ा सा उत्तल करते हैं। तो इसका कारण क्या होता है, preventing digging of the end, end का डिगिंग होने से उसको प्रतिरोध करता है। तो इसका भी डिटेल में वीडियो बहुत ही अच्छा से मैं पहले डिस्कशन कर दिया हूँ, तो आप लोग ईच एंड एवरी वीडियो मेरा चैनल का देखा कीजिए, तो आप लोग को कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 51 नंबर का, surface plates are made of. Surface plate किस मटेरियल से बनता है, तो ये बनता है कास्ट आयरन से भी बनता है और ग्रेनाइट से भी बनता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फाइन ग्रेन कास्ट आयरन। और जो सरफेस प्लेट होता है 3 ग्रेड में अवेलेबल होता है, ओके, 1, 2 और 3 में अवेलेबल होता है। इसका स्पेसिफिकेशन क्या होता है, length, breadth, grade and I S number. Okay, next question number 52 एक नया क्वेश्चन है, surface plates are specified by the length and breadth and are in.
तो सरफेस प्लेट को हम लोग स्पेसिफाई कैसे करते हैं, लेंथ, ब्रेथ, ग्रेड और आईएस नंबर से करते हैं। तो लेंथ और ब्रेथ जो होता है तो किसमें रहता है, वो स्क्वायर सेंटीमीटर में रहता है। ओके, तो इसमें जो ऑप्शन दिया डेसीमीटर, क्यूबिक मीटर या सिलिंड्रिकल, ये नहीं होगा, ये हो जाएगा square centimetre. Next question number 53, ribs are given on the unmachined portion of the angle plate for. Angle plate का अनमैशिन पोर्शन में रिब्स हम लोग क्यों देते हैं, तो रिजिडिटी को बढ़ाने के लिए और डिस्टॉर्शन को प्रतिरोध करने के लिए हम लोग देते हैं। Okay, next question number 54, the slots on the angle plate are given for. Angle plate में जो स्लॉट हम लोग दिए रहते हैं तो उसका पर्पस क्या होता है, तो एकोमोडेटिंग बोल्ट, बोल्ट को सहायता देने के लिए। Next question number 55, the size of the angle plate is stated by. Angle plate का साइज हम लोग कैसे उसको लिखते हैं, तो साइज नंबर से हम लोग लिखते हैं। एक नया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका ग्रेड 2 ग्रेड में होता है, एक 1 और 2। ओके, जो भी 1 या ए होता है ये सब टूल रूम पर्पस के लिए यूज होता है, प्रिसिशन ज़्यादा होता है। Next question number 56, for high speed parting of work on the material like cemented carbide is. तो अगर सीमेंटेड कार्बाइड मटेरियल को अगर जल्दी से जल्दी पार्टिंग ऑफ कटना है, उसको अगर कटना है, हाई स्पीड में कटना है, तो कौन सा हम लोग सॉ का यूज़ करते हैं, तो हेवी ड्यूटी पावर सॉ का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। एक नया क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिला है। ओके, और भी क्वेश्चन एक आया था जो एनपीसीएल काकरापाड़ा में आया था, उसमें बोला था cutting material to different profile. तो डिफरेंट प्रोफाइल में अगर मटेरियल को कटना है तो कौन सा सॉ यूज करते हैं, कॉन्टूर बैंड सॉ या कॉन्टूर सॉ हम लोग यूज करते हैं। ओके, कभी कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं लार्ज क्रॉस सेक्शन वाला मटेरियल को कटने के लिए या वर्कपीस को कटने के लिए कौन सा सॉ यूज करते हैं, सर्कुलर सॉ हम लोग यूज करते हैं। Next question number 57, gun metal is an alloy of. Gun metal किसका एलॉय में बनता है, ये क्वेश्चन बार्क 2019 में पूछा गया था। कॉपर, टिन एंड जिंक से बना हुआ होता है। कॉपर रहता है 88%, टिन रहता है 10% और जिंक रहता है 2%। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58, ये भी क्वेश्चन बी ए आर सी में पूछा गया था। Cast iron is used for manufacturing machine bed because. Cast iron machine bed को मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए यूज होता है, तो इसका पीछे क्या कारण होता है, इसका कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ या ये ज़्यादा कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ को रेजिस्ट कर सकता है। ओके, लेकिन ये टेंसाइल स्ट्रेंथ को रेजिस्ट नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59, एक्यूरेसी और least count of a metric outside micrometer is. Metric outside micrometer का एक्यूरेसी या लीस्ट काउंट कितना होता है, 0.01 मिलीमीटर होता है। ऐसे अगर सामने अगर वर्नियर ऐड कर देता तब क्या होता है, 0.001 मिलीमीटर हो जाता। अगर इंच में आप लोग को ऐसे पूछता, ये तो मेट्रिक बोल दिया है, इंच में अगर नॉर्मली आपको पूछता तो क्या हो जाता, इंच में नॉर्मली अगर आप लोग को ये मेट्रिक का जगह पूछ लेता तब हो जाता 0.001 इंच हो जाता। और अगर पहले में ये जो दिया है कि vernier metric vernier inch outside micrometer पूछ लेता है, तो वर्नियर इंच आउटसाइड माइक्रोमीटर के तब क्या होता है, जीरो वन इंच हो जाता। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, सभी चीज़ आप लोगों को ध्यान से याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये जो क्वेश्चन है 95 को आप लोग अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे मैक्सिमम स्टूडेंट, हम गारंटी के साथ बता सकते हैं। तो जो स्टूडेंट कर पाएंगे वो सभी स्टूडेंट का प्रिपरेशन अच्छा है। सिक्सटी क्वेश्चन आप देख सकते हैं, thousand micron means, thousand micron का मीनिंग क्या होता है, वन मिलीमीटर होता है। वन मिलीमीटर is equal होता है thousand micron. Generally one micron is equal to पूछे जाता है। Next question number sixty one, in a metric micrometer a complete revolution of thimble advances. तो एक एक्चुअली आप लोगों को जानना चाहिए एक complete revolution of thimble advances, तो इसको क्या कहते हैं, ये जो बैरल में आगे बढ़ते हैं उसको पिच कहते हैं, ठीक है। तो पिच कितना होता है, जीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर होता है, आप लोग जानते हैं। Okay, next question number sixty two, ratchet stop in a micrometer helps to. Micrometer का जो रैचेट स्टॉप होता है वो किससे मदद करता है, कंट्रोल द प्रेशर. तो it ensures the uniform pressure between the measuring surfaces. दो मेजरिंग सरफेस जो होता है, स्पिंडल का जो फेस होता है और एनविल का जो फेस होता है उसका बीच में वर्कपीस रहता है। दो मेजरिंग सरफेस के बीच में जो यूनिफॉर्म प्रेशर का जरूरत होता है वो हम लोग देते हैं रैचेट स्टॉप से। पहले हम लोग क्या करते हैं, जब भी हम, आप सोचो ये वर्कपीस है तो दोनों सर, सरफेस वर्कपीस के कांटेक्ट में आ गया तो हम लोग लॉक कर देते हैं लॉक नट से। उसके बाद हम लोग धीरे धीरे प्रेशर, यूनिफॉर्म प्रेशर देते हैं रैचेट स्टॉप से। इसमें रहता है बट्रेस थ्रेड। बट्रेस थ्रेड के बारे में एक चीज़ आप लोग को जानना चाहिए, इसका जो प्रेशर होता है ये एक ही पावर ट्रांसमिशन करते टाइम एक ही फ्लैंक पर ये एक्ट करता है, काम करता है, ठीक है। Next question number sixty three, thousand micron is equal to one millimetre. अभी आप मैं बता दिया हूँ, सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है इसीलिए मैं आप लोग को बता दिया हूँ। एक सौ क्वेश्चन की जगह मैं एक सौ दस क्वेश्चन आप लोग को मैं सॉल्व कराने वाला हूँ, ठीक है। सिक्सटी फोर नंबर का क्वेश्चन आप देख सकते हैं, what is the zero reading of a fifty to seventy five millimetre outside micrometer. Fifty to seventy five millimetre outside micrometer का जीरो रीडिंग क्या होता है, फिफ्टी मिलीमीटर होता है, ओके। और अगर ऐसे आप लोग को पूछा जाता है zero to twenty five millimetre outside micrometer का जीरो रीडिंग क्या होता है, जीरो होता है। अगर ऐसे पूछा जाता है सेवेंटी फाइव टू हंड्रेड मिलीमीटर वाला आउटसाइड माइक्रोमीटर का आप जीरो रीडिंग क्या होता है, सेवेंटी फाइव होता है। मतलब जहां से शुरू हो रहा है वो सेवेंटी फाइव होगा, वो जीरो रीडिंग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, इसमें बोला था value of the smallest division on sleeve of a metric micrometer is. तो आप लोग जानते हैं मेट्रिक माइक्रोमीटर का स्लीव को और एक नाम से जाना जाता है, उसको बैरल कहते हैं। तो अभी मैं आप लोग को बता दिया हूँ मेट्रिक माइक्रोमीटर का जो सबसे स्मॉलेस्ट डिवीजन का वैल्यू होता है, जो जो बैरल होता है या स्लीव होता है, तो उसमें जो स्मॉलेस्ट डिवीजन का वैल्यू होता है कितना होता है, वो 0.5 मिलीमीटर होता है। क्योंकि आप लोग जानते हैं ऐसे 0 टू 25 उसका रेंज है, तो मतलब 25 25 से बढ़ता है, 0 to 25, 25 to 50, 50 to 75, seventy five to hundred, hundred to one twenty five ऐसे बढ़ते रहता है। तो उसका जीरो रीडिंग आप लोगों को मैं पहले बता दिया हूँ। तो उसमें क्या रहता है, ऐसे ट्वेंटी फाइव डिवीजन रहता है, उसका भी नीचे रहता है उसका छोटा छोटा डिवीजन, मतलब वो होता है सबसे स्मॉलेस्ट डिवीजन, जिसका वैल्यू होता है जीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर, क्योंकि ये जो बड़ा वाला डिवीजन होता है ऊपर वाला वो वन मिलीमीटर होता है, उससे भी छोटा और एक डिवीजन होता है जीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर होता है, जिसको पिच कहते हैं। Next question number sixty six, ratchet stop in the micrometer helps to, same to same question है, control the pressure. Next question number sixty seven, least count of depth micrometer is, depth micrometer, outside micrometer, inside micrometer सभी का लीस्ट काउंट होता है जीरो पॉइंट जीरो वन मिलीमीटर। दो क्वेश्चन आप लोग को पूछे जाता है, एंड मेजरिंग टूल क्या होता है, माइक्रोमीटर होता है, लाइन मेजरिंग टूल क्या होता है, स्टील रूल होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68। तो ये सभी क्वेश्चन जो मैं पास में लिखा था ये सपोर्टिंग क्वेश्चन है, जो भी मेरे को आप याद रहता था या नया क्वेश्चन हम पढ़ते थे, कोई भी क्वेश्चन का पास हम लोग हम लिख लेते थे, तो क्या होता है जब भी हम लोग इस बुक को रिवाइज करते थे तो वो क्वेश्चन भी रिवाइज हो जाता था। तो ऐसे आप लोग को अपना वे से पढ़ना पड़ेगा। तो आप लोग अब ऐसे लिख सकते हैं, कुछ कुछ स्टूडेंट बोलते हैं बुक में लिखना सही नहीं है, तो आप लोग पेंसिल से लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आपका बुक है, आप जैसे पढ़ेंगे। Next question number 68, the least count of vernier caliper is, vernier caliper का लीस्ट काउंट पूछा है, तो इसमें तो आप लोग जानते हैं 49 डिवीजन मेन स्केल में है और वर्नियर स्केल में 50 डिवीजन, मतलब 49 बटा 50 जो वर्नियर स्केल होता है उसका लीस्ट काउंट होता है 0.02 मिलीमीटर। इधर अगर मेन स्केल में आप लोग को 30 दे देता है, 39 दे देता है, और अब वर्नियर स्केल में अगर 40 दे देता है तब लीस्ट काउंट क्या होगा, ऐसे अगर आप लोग को निकालने बोलेगा तो, तो क्या हो जाएगा, आप लोग को कुछ करने का नहीं है, जो मेन स्केल और वर्नियर स्केल दिया वो 39 बटा 40 कर देना है और उसको किससे माइनस कर देना है। अगर सिंगल स्केल बोलेगा तो सिंगल स्केल मतलब नॉर्मली अगर बोलेगा तो ऐसे होगा, 1 मिलीमीटर से माइनस कर देना, क्योंकि ये मेन स्केल ये होता है वन एम एस डी मतलब 1 मिलीमीटर और वी एस डी का वैल्यू होता है 39 बटा 40, तो इसको अगर जब भी एलसीएम करेंगे तो 40 बटा क्या हो जाएगा, 40 नीचे आ जाएगा और ऊपर में 1 आ जाएगा, तो इसका वैल्यू आ जाएगा zero point zero two five millimetre आ जाएगा लीस्ट काउंट। तो ऐसे आपको निकालना पड़ेगा, जो भी स्केल का आप लोग को बोल देगा वैसे आप लोग को क्या करना पड़ेगा, ऐसे आप लोग को फ्रैक्शन में लिख लेना पड़ेगा और उसको माइनस कर देना पड़ेगा 1 मिलीमीटर से, क्योंकि ये सिंग जब भी सिंगल स्केल में होता है तो 1 मिलीमीटर हो जाएगा, डबल स्केल बोलेगा तो क्या हो जाएगा, तब 2 मिलीमीटर हो जाएगा। Next question number 69, the type of measurement made by using vernier caliper is, vernier caliper से किस टाइप का मेजरमेंट होता है, तो आपको जो बुक दिया है तो बुक में दिया है इनडायरेक्ट मेजरमेंट, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा डायरेक्ट मेजरमेंट। वर्नियर कैलिपर से ऑलवेज डायरेक्ट रीडिंग हम लोग को मिलता है। Next question number 70, the least count of vernier bevel protector is, vernier bevel protector का लीस्ट काउंट होता है 5 मिनट, उसका मेन स्केल की बात करता है तो उसका होता है एक एक डिग्री होता है। Okay, next question number 71, the part of a vernier bevel protector which is normally used as a reference surface या reference base for measuring angle. कोई भी जॉब का अगर हम लोग एंगल को मेजर करने जाते हैं तो वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर का रेफरेंस का बेस का हिसाब से कौन सा पार्ट काम करता है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा स्टॉक। ठीक है, तो आप देख सकते हैं वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर है, जिसमें आप देख सकते हैं डिस्क डायल दिया है और इसमें जो ए पार्ट है स्टॉक है और ये होता है ब्लेड पार्ट है, इसका बीच में हम लोग वर्क पीस को रखे हैं, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, ये जो स्टॉक है ये बेस सरफेस के हिसाब से या रेफरेंस सरफेस के हिसाब से काम कर रहा है और ये क्या कर रहा है, अनदर एक कॉन्टेक्टिंग सरफेस, कॉन्टेक्ट होने का काम कर रहा है, जस्ट अनदर कॉन्टेक्टिंग सरफेस के हिसाब से ये काम करता है। ओके, और कुछ नहीं है। और अगर बात करता है कि वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर का कौन सा पार्ट में मेन स्केल डिवीजन ग्रेजुएट होता है, डिस्क में होता है। और वर्नियर स्केल डिवीजन कहाँ पे ग्रेजुएट होता है, डायल में ग्रेजुएट होता है। ओके, और वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर जो होता है इसमें हम लोग क्या करते हैं, 90 डिग्री से कम एंगल, मतलब एक्यूट जो भी होता है 90 डिग्री से कम एंगल को हम लोग उसमें मेजर कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ड्राइंग भी आप देख सकते हैं इस टाइप का ये होता है। 72 नंबर का question, the part of a vernier bevel protector on which main scale division are marked is the. तो मैं आप लोग को अभी बता दिया हूँ वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर का मेन स्केल कहाँ पे ग्रेजुएट होता है, डिस्क में होता है। Next question number 73, the part of a vernier bevel protector which comes in contact with the inclined surface while measuring is the. तो मैं अभी आप लोग को बता दिया हूँ, जब हम लोग वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर से कोई भी जॉब का एंगल को मेजर करते हैं तो इंक्लाइंड सरफेस का हिसाब से एक अब जॉब का ऊपर कांटेक्ट में आता है, तो वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर का कौन सा पार्ट कांटेक्ट में आता है, ब्लेड कांटेक्ट में आता है। ओके, इसीलिए मैं सपोर्टिंग क्वेश्चन भी आप लोग को बता दे, दिया करता हूँ। Next question number 74, the value of each division of the main scale of a vernier bevel protector is. Vernier bevel protector का मेन स्केल का वैल्यू क्या होता है, 1 डिग्री होता है। Okay, next question number 75, the value of each division of the vernier scale of a bevel protector is. तो वर्नियर बीवेल प्रोटेक्टर का जो वर्नियर स्केल होता है उसका वैल्यू होता है 1 degree 55 minute. Okay, next question number 76, the tapered shank drill are held on the machine by means of. Tapered shank drill जो होता है तो इसका स्मॉलेस्ट डायमीटर क्या होता है, 12.6 मिलीमीटर या 12.5 मिलीमीटर का बाद से स्टार्ट होता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं पैरेलल शैंक जो ड्रिल होता है वो 12.5 मिलीमीटर तक ही अवेलेबल होता है। उससे जब भी बड़ा होता है तब हम टेपर्ड शैंक ड्रिल हम लोग यूज़ करते हैं, जो कहाँ पे हेल्ड होता है, स्लीव या सॉकेट में हेल्ड होता है। Next question number 77, drill chuck are fitted on the drilling machine spindle by means of. Drill chuck में हम लोग कौन सा ड्रिल को फिट करते हैं, पैरेलल शैंक ड्रिल को हम लोग फिट करते हैं। तो ड्रिलिंग मशीन में ड्रिल चक फिटेड होता है, किसमें फिट होता है, आर्बर में फिट होता है। Okay, next question number 78, the Morse taper provided on the drills range between. जो ड्रिल का मोर्स टेपर प्रोवाइड होता है तो उसका रेंज क्या होता है, जनरली ये एम टी वन से एम टी फाइव होता है। ओके, अगर ऐसे क्वेश्चन आप लोगों को दिया दे देते हैं कि tapered shank of twist drill, reamer या लेथ सेंटर, तो इन तीनों का जब भी बोलेगा तो एम टी जीरो से M T four right answer हो जाएगा। ओके, ये निमिका हिसाब से होता है। Next question number 79, a drift is used for. देखो एक्चुअली क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा कि सेंटेंस में दिया है। अगर क्वेश्चन आपको ऐसे दिया है कि Taper shank of twist drill, reamer, lathe centre, तब ए राइट आंसर हो जाएगा। अगर ऐसे देता है कि Morse taper provided on the drill range, तो ड्रिल रेंज में क्या होता है, एम टी वन से एम टी फाइव होता है। सेवेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन में बोला है ये drift is used for, drift का इस्तेमाल हम लोग कब करते, कोई भी एक टेपर शैंक ड्रिल है तो उसमें टेपर होने के बाद जैसे क्या होता है, Morse taper automatically self hold हो जाता है, तो उसको निकालने के लिए हम लोग ड्रिफ्ट का यूज़ करते हैं। तो removing the drill from the machine spindle, machine spindle से ड्रिल को रिमूव करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। ये क्या होता है, एक वेज शेप में देखने को होता है। Next question number 80, when the taper shank of the drill is larger than the machine spindle, the device is used to hold the drill is. जब मशीन स्पिंडल से अगर टेपर शैंक ड्रिल का साइज बड़ा हो जाता है, मतलब टेपर शैंक, शैंक ड्रिल का साइज अगर बड़ा है मशीन स्पिंडल से, तो, तो मशीन स्पिंडल में होल्ड नहीं होगा। तो इसको होल्ड करने के लिए एक डिवाइस का बीच में ज़रूरत होता है। तो एक डिवाइस का क्या ज़रूरत होता है, सॉकेट का ज़रूरत होता है। तो वो क्या होता है, सोचिए इस मशीन स्पिंडल है और एक ड्रिल का, आम, जो टेपर शैंक है इतना बड़ा है, तो क्या हो जाएगा, ये जो सॉकेट होता है तो ये, ये अंदर चला जाएगा, जो मशीन स्पिंडल है उसका अंदर चला जाएगा। वो सॉकेट क्या होता है, इसका जो एंड पोर्शन होता है क्या है तो बड़ा होता है, जिसमें हम लोग टेपर शैंक ड्रिल को डाल सकते हैं। ओके, समझ में आ गया ना। Next question number 81, the suitable cutting fluid for drilling mild steel in a drilling machine is. Drilling machine में जब हम लोग ड्रिल करते हैं माइल्ड स्टील को, तब कटिंग फ्लूइड के हिसाब से हम लोग क्या यूज करते हैं, सोल्यूबल ऑयल, इसको हम लोग one is to twenty ratio में मिलाते हैं। Next question number 82, special feature of the radial arm drilling machine is. Radial arm drilling machine का एक स्पेशल फीचर क्या होता है, इसमें एक रेडियल आर्म होता है जिसको हम लोग ऊपर नीचे कर सकते हैं और इसको हम लोग 360 डिग्री में घुमा भी सकते हैं। तो इसको हम लोग इसमें हम लोग कर सकते हैं multiple hole of larger dia, larger diameter का हम लोग मल्टीपल होल बना भी सकते हैं। और इसका राइट आंसर हो जाएगा that spindle can be brought to any position. Spindle को हम लोग कोई भी पोजीशन में लेके जा सकते हैं, क्योंकि ये जो आर्म होता है उसमें रहता है स्पिंडल हेड रहता है, तो उसको हम लोग कहीं भी इधर आगे पीछे लेके जा सकते हैं। ओके, और हेवी और लार्ज कंपोनेंट को जब भी ड्रिलिंग करना होता है तभी यूज होता है। तो आप देख सकते हैं ये तो एक्चुअली नहीं है, ये तो रेडियल आर्म ड्रिलिंग मशीन नहीं है। रेडियल आर्म ड्रिलिंग मशीन मैं आप लोग को बाद में दिखा देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83, तो मैं जो आप लोग को बता दिया हूँ कि ये रेडियल आर्म ड्रिलिंग मशीन नहीं है, तो कैसे मैं बता दिया हूँ क्योंकि इसका रेडियल आर्म ही नहीं है। ठीक है, next question number 83, the point angle of drill depends on. Drill का या चीजल का पॉइंट एंगल किसका ऊपर डिपेंड करता है, the material of the work, कौन सा मटेरियल में हम लोग काम करने जा रहे हैं उसका हार्डनेस के ऊपर डिपेंड करता है। हार्डनेस ज़्यादा है तो पॉइंट एंगल ज़्यादा है, हार्डनेस कम है तो पॉइंट एंगल कम हो जाएगा। Next question number 84, the point angle of standard drill is 118 degree. Next question number 85, the helical angle determines the. Helical angle क्या डिटरमाइन करता है ड्रिल में, रेक एंगल को डिटरमाइन करता है। तो रेक एंगल 3 टाइप का होता है, एच एन एस, हार्ड और टेनासियस मेटेरियल के लिए एच होता है जिसका एंगल होता है टेन टू थर्टीन डिग्री, अगर बात करते हैं एन का, तो इसका एंगल होता है 18 to 30 degree. Normal low carbon steel मतलब माइल्ड स्टील के लिए जो यूज़ होता है। तो आप लोग जानते हैं ड्रिल में हेलिक्स एंगल कितना होता है, जनरली 27 एंड हाफ डिग्री होता है। तो मैं आप लोग को बता दिया हूँ जनरली हम लोग, अ, कौन सा मटेरियल यूज़ करते हैं नॉर्मल पर्पज़ के लिए, हम लोग माइल्ड स्टील यूज़ करते हैं। तो माइल्ड स्टील का दूसरा नाम लो कार्बन स्टील है। ओके, तो आप देख सकते हैं जिसका रेंज में हम लोग को बता दिया 18 से 30 डिग्री, तो 27 एंड हाफ डिग्री 18 से 30 डिग्री का अंदर ही तो आ रहा है ना। अगर इसका बात करें तो सॉफ्ट होता है, तो सॉफ्ट में क्या होता है, सॉफ्ट और टफ मटेरियल के लिए जो हेलिक्स एंगल होता है 35 से 40 डिग्री होता है। Next question number 86, the clearance angle of the drill is between. Drill का क्लियरेंस एंगल कितना होता है, जनरली 8 टू 12 डिग्री होता है। इसका रेंज अगर टोटल बात करते हैं तो 8 टू 15 डिग्री होता है। ओके, नॉर्मल पर्पस के लिए हम लोग यूज करते हैं eighteen, eight to 12 degree. Normal purpose मतलब माइल्ड स्टील के लिए हम लोग यूज करते हैं। Okay, next question number 87, in a remote place no electricity available, a railway track is to be drill, choose the right drilling machine. एक रेलवे ट्रैक है जहाँ पे कोई भी इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल नहीं है, तो रिमोट जगह में, मतलब वो एक दूरस्थ या एक, आ, ऐसे, मतलब, आ, बोल सकते हैं कि ऐसे डिफिकल्ट जगह में अगर हम लोग को ड्रिलिंग करना होता तो कौन सा ड्रिलिंग मशीन का यूज़ करते हैं, रैचेट ड्रिलिंग मशीन का यूज़ करते हैं। तो एक नया क्वेश्चन है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88, a drilling machine used by carpenter for cabinet making is. Carpent, carpenter का द्वारा कैबिनेट बनाने के लिए जो ड्रिलिंग मशीन का यूज होता है उसको क्या बोलते हैं, ब्रेस्ट ड्रिलिंग मशीन, जो लार्ज डायमीटर होल को बनाते हैं। और भी नया नया क्वेश्चन अभी आप लोगों का, आ, देखने को मिलेगा। तो अभी तो जस्ट क्लास का मैं स्टार्ट किया हूँ, 4 दिन में बहुत सारा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। क्लास आप लोग जो स्टूडेंट कंटिन्यू कर रहे हो सभी स्टूडेंट को इंटरेस्टेड है और सभी स्टूडेंट आगे जाके बहुत कुछ सीखेगा और नौकरी जरूर आप लोग को मिलेगा, क्योंकि आप लोग का इंटरेस्टेड है। अगर कोई भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, अगर नॉर्मल कोई आदमी आपको आके बताता है कि ऐसे ऐसे पढ़ो तो वो अलग बात है, क्योंकि हम इसमें क्रैक किए हैं, आपको मैं बता रहा हूँ इस पोजीशन में अगर आप ऐसे ऐसे आप लोग पढ़ेंगे तो ये आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। आप लोगों के लिए मैं प्रीवियस ईयर पेपर भी मैं आप अवेलेबल करवा दिया हूँ, तो एटलीस्ट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सके सपोर्ट कीजिए। ओके, सेम क्वेश्चन आपको पूछा गया जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल नहीं होता उधर ड्रिलिंग करने के लिए रैचेट ड्रिलिंग मशीन हम लोग यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90, तो मैं 100 से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, 108 क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, पूरा वीडियो आप लोग देखिए। Which one of the following drilling machine is used for heavy duty work? Heavy duty work के लिए हम लोग रेडियल ड्रिलिंग मशीन का इस्तेमाल करते हैं। Next question, drill chuck are held on the machine spindle by means of. Drill chuck में हम लोग पैरेलल सैंक ड्रिल को होल्ड करते हैं, इसको लगाने के लिए, ड्रिल चक को लगाने के लिए चक की यूज होता है जो आर बार में फिक्स होता है। Next question number 92, different speed are obtained in a sensitive bench drilling machine by. Sensitive bench drilling machine में अलग अलग स्पीड हम लोग को कैसे मिलते हैं, क्योंकि इसमें बेल्ट और पुली मैकेनिज्म होता है। Next question number 93, the process of heating and cooling to change the structure of steel for obtaining the required properties is called.
जो अब मैं मटेरियल का अगर हम लोग हीटिंग करते हैं उसके बाद कूलिंग करते हैं, उसका स्ट्रक्चर में कुछ परिवर्तन लाने के लिए जो हम लोग को स्ट्रक्चर चेंजेस टाइप का हम लोग को, अ, प्रॉपर्टीज है वो लाने के लिए जो हम लोग ऑपरेशन करते हैं या जो प्रोसेस करते हैं उसको क्या बोलते हैं, उसको हीट ट्रीटमेंट बोलते हैं। लेकिन जो बुक में दिया था नॉर्मलाइजिंग, ये गलत आंसर है। तो हीटिंग और कूलिंग प्रोसेस मेन एक किसका प्रोसेस होता है, हीट ट्रीटमेंट का एक मोस्ट दो पार्ट होता है। Okay, next question number 94, the main purpose of annealing is. Annealing का मेन पर्पस क्या होता है, सॉफ्टन द स्टील होता है और इंप्रूव मैशिनेबिलिटी। अगर ज़्यादा हार्ड होता तो उस क्या होता है, मैशिनेबिलिटी प्रॉपर्टी अच्छा नहीं होता क्योंकि उसको काटने में दिक्कत होता है। तो मटेरियल जब भी सॉफ्ट होगा तो मैशिनेबिलिटी प्रॉपर्टी ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। Next question number 95, the purpose of normalising is to. Normalising करने का पर्पस क्या होता है, उद्देश्य होता है रिमूव द इंड्यूस स्ट्रेस, उसके अंदर जो स्ट्रेस रहता है उसको निकाल देते हैं और उसका फाइन ग्रेन स्ट्रक्चर हम लोग बनाते हैं। Next question number 96, which one of the following process is used for hardening the outer surface. तो इसमें कुछ गलत दे दिया है, टाइपिंग गलत हो गया, आउटर सरफेस हो जाता है। आउटर सरफेस को सिर्फ हार्ड बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग करते हैं केस हार्डनिंग। केस हार्डनिंग होता है, नाइट्राइडिंग होता है, इंडक्शन हार्डनिंग होता है, फ्लेम हार्डनिंग होता है। तो इसमें केस हार्डनिंग ऑप्शन में दिया है। केस हार्डनिंग में हम लोग क्या करते हैं, जो कोई भी एक कंपोनेंट होता है, कोई भी कंपोनेंट को अगर गेज वगैरह बात करते तो उसका प्रॉपर्टी क्या होना चाहिए, अंदर से वो सॉफ्ट और टफ रहेगा ठीक है, कोर पोर्शन हो, कोर मतलब अंदर पोर्शन हो सॉफ्ट टफ रहेगा तो ठीक है, लेकिन उसका आउटर सरफेस को स्क्रैच मैक होने से बचाने के लिए, वेयर होने से बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसका एक सरफेस हार्डनिंग प्रोसेस कर देते हैं, जस्ट सरफेस को हार्ड कर देते हैं। ये प्रोसेस हम लोग चार वे से कर सकते हैं, case hardening, nitriding, induction hardening और फ्लेम हार्डनिंग से। इसमें हार्ड और वेयर रेजिस्टिंग सरफेसिंग सरफेस बन जाता है। Next question number 97, the purpose of producing a component with tough and ductile core and hard outer surface is known as. Same to same question आपको पूछा है, जिसमें से बोला है जो कोर रहेगा अंदर वाला पोर्शन डक्टाइल सॉफ्ट और टफ रहेगा, लेकिन जो आउटर सरफेस होगा आउटर सरफेस हार्ड हो जाएगा। इसमें कौन सा प्रोसेस में होता है, केस हार्डनिंग में होता है। Next question number 98, lower critical temperature of high carbon steel while hardening. Hardening करते टाइम जब हाई कार्बन स्टील को हार्डनिंग करते तो लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर कितना होता है, सभी के लिए सेम होता है 723 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, और अपर क्रिटिकल टेम्परेचर डिपेंड करता है उसका कार्बन परसेंटेज का ऊपर, ये भी आप लोगों को जानना चाहिए। तो अगर ऐसे बोल देता अपर क्रिटिकल टेम्परेचर कितना होता है, तो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर डिपेंड करता है परसेंटेज ऑफ कार्बन का ऊपर। और कभी-कभी पूछा जाता है कि जब हम लोग हार्डनिंग करते हैं, सॉरी कूलिंग करते हैं, तब ये तो हार्डनिंग का आप लोगों को बोल दिया है, जब हम लोग कूलिंग करते हैं तब लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर कितना होता है, 693 डिग्री होता है। Okay, next question number 99, the process of changing the structure and thus changing the properties by heating and cooling. मतलब स्ट्रक्चर को हम लोग परिवर्तन करते हैं, कैसे करते हैं, हीट और कूलिंग करके। तो प्रॉपर्टी को चेंज करने का जो प्रोसेस होता है वो होता है heat treatment. Next question number 100, for refining the grain structure which one of the following heat treatment process is adopted. तो ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइनिंग करने के लिए हम लोग नॉर्मलाइजिंग करते हैं, मैं आप लोग को अभी बता के आया हूँ। और भी क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिलेगा। Annealing is performed on iron and steel. Annealing हम लोग क्यों करते हैं आयरन और स्टील के ऊपर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा all of this. Internal stress भी इसमें से रिमूव होता है, इसका हार्डनेस भी कम होता है क्योंकि ये हम लोग सॉफ्ट बना देते तो मत-, मतलब ऑटोमेटिकली हार्ड होता है, और इसका मशीनेबिलिटी प्रॉपर्टी भी बढ़ता है, इसलिए all of this right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 102 number, which one of the following does not fall under the stage of heat treatment. तो हीट ट्रीटमेंट का स्टेज के अंदर कौन सा नहीं आ रहा है ऑप्शन का हिसाब से, तो क्लीनिंग नहीं आता, हीटिंग आता है, क्विंचिंग आता है, सोकिंग आता है। ओके, तो इसमें क्या होता है, 10 मिलीमीटर में 5 मिनट का सोकिंग होता है, मतलब 10 मिलीमीटर का सोकिंग के लिए हम लोग को 5 मिनट का टाइम लगता है। Okay, next question number 103, gun metal is an alloy of. पहले मैं आप लोग को बता दिया कॉपर, टिन और zinc. Next question number 104, आप देख सकते हैं नया क्वेश्चन है, तो इसमें से आपको इसका बाद से जो भी क्वेश्चन है नया क्वेश्चन आपको मैक्सिमम देखने को मिलेगा। For making gutters, roof flashing and hood, तो बनाने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, कॉपर सीट का इस्तेमाल करते हैं। Next question number 105, in dairies food processing kitchen ware, तो कौन सा चीज़ का यूज करते हैं हम लोग, यूज करते हैं stainless steel. Next question number 106, for making bucket, heating ducts, cabinet, हम लोग क्या यूज करते हैं, गैल्वानाइजिंग आयरन। तो इसमें से आपको जो भी क्वेश्चन अभी देखने को मिलेगा सभी नया क्वेश्चन है और भी आप लोग को मजा आएगा। Punching a number of hole in a sheet metal is called, एक सीट मेटल में नंबर ऑफ होल को अगर पंचिंग करते हैं इसको क्या बोलते हैं, परफोरेटिंग कहते हैं। Okay, next question number 108 और आज का क्लास का last question, shearing the sheet into two or more pieces is known as. कोई भी अगर एक ऐसे पीस ऑफ आप बोल सकते हैं सीट मेटल है, तो उसको अगर शेयरिंग करते एक या दो या दो से ज़्यादा पीस में, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको पार्टिंग कहते हैं। ओके, तो इसका बाद जो भी क्वेश्चन है नया क्वेश्चन देखने को मिलेगा और भी क्लास में आप लोग को मजा आएगा। जो भी स्टूडेंट पूरा वीडियो देखे वो सभी स्टूडेंट को मेरा तरफ से thanks है, और आप लोग आगे बढ़ेंगे और आप लोगों का सक्सेस जरूर मिलेगा, क्योंकि आप लोग का अंदर एबिलिटी है, आप लोग का अंदर पेशेंस है, आप लोग पूरा वीडियो शांत होकर देखे हैं, आप लोग को सीखने का इंटरेस्ट है, बाकी स्टूडेंट का अंदर नहीं है। देखो एक बात मैं ऑलवेज कहता हूँ, अगर सभी स्टूडेंट के अंदर इंटरेस्ट, सभी स्टूडेंट अगर वीडियो देख लेता है और इंटरेस्ट सभी स्टूडेंट का अंदर जग जाता है तो नौकरी तो सभी स्टूडेंट को मिल जाता। तो वैकेंसी तो 10 बार आता है ना, सभी स्टूडेंट अगर उतना ही एक्टिव होते उतना ही पढ़ते तो सभी स्टूडेंट को कैसे नौकरी मिलता, तभी दिक्कत होता है। तो जो पढ़ता है बस उसको ही मिलता है, सभी स्टूडेंट ऐसे नहीं पढ़ता, ऐसे पूरा वीडियो नहीं देखता। जो कोशिश करता है, जो मेरा बात सुनता है, किसी का बात सुनता है, तो वही उसको ही सक्सेस मिलता है। तो ये था मेरा तरफ से गाइडेंस थोड़ा। तो वीडियो पसंद है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.